नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज 29 नवंबर 2023 है और दोस्तों आज share bazaar में निवेशकों की बल्ले बल्ले हो गई। आज कई दिनों बाद शानदार रैली देखने को मिली है। दोस्तों, आज nifty ने तो कमाल कर दिया, डबल सेंचुरी ठोक दी, यानी कि लगभग 207 पॉइंट की ज़बरदस्त आज बढ़ोतरी की। और सुबह से लेकर के ओपनिंग जब share bazaar की हुई थी उसके बाद से शाम तक क्लोजिंग तक साढ़े तीन बजे तक बिल्कुल धुआंधार तेज़ी रही। किसी भी मौके पर ऐसा नहीं लगा कि share bazaar नीचे जा रहा है। सुबह से लेकर शाम तक बिल्कुल नाक के सीध में ऊपर को बिल्कुल रॉकेट की तरह आज share bazaar चलता हुआ दिखाई दिया। दोस्तों, हम लोग अब यही जानना चाहेंगे कि आज की इस धुआंधार तेज़ी के पीछे कौन-कौन से कारण। दोस्तों, एक, दो, पाँच, छः, सात कारण नहीं, पूरे दस कारण हैं आज की रैली में। और ये दसों के दसों कारण बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। आने वाले समय में भी आपको इनमें से बहुत से कारण आपको बहुत ही फ़ायदा पहुंचाएंगे, इसलिए बने रहिएगा video में और इन सभी दसों पॉइंट्स को आराम से दिमाग में बिठा करके और फिर उसके बाद आप ट्रेडिंग करेंगे तो आप ज़बरदस्त प्रॉफिट कमाएंगे। दोस्तों, जैसा कि आज nifty ने 207 पॉइंट की शानदार बढ़ोतरी के साथ में बीस हज़ार छियानवे पर अपनी क्लोजिंग की है और साथ ही sensex ने भी 728 पॉइंट की ज़बरदस्त बढ़त के साथ छाछठ हज़ार नौ सौ दो पर अपनी बढ़त कायम की है। इस तरह से इन्वेस्टरों का काफ़ी इस समय लाभ हो रहा है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि जो आज इतनी धुआंधार तेज़ी हुई है उसके पीछे जो 10 फैक्टर हैं उनमें से सबसे बड़ा पहला फैक्टर्स है ऑटो सेल्स नंबर की high एक्सपेक्टेशन। दोस्तों, जैसा कि नवंबर महीने की आखिरी तारीख चल रही है और एक दिसंबर को ऑटो सेल्स के डाटाज आ जाएंगे नवंबर महीने के। और दोस्तों, ये उम्मीद की जा रही है कि बहुत ही बेहतरीन सेल्स नंबर आ सकते हैं, जैसा कि इस नवंबर महीने में कई ज़बरदस्त हिंदुओं के त्यौहार थे, दीपावली, तो उसमें काफ़ी अच्छे नंबर्स आने की उम्मीद है। उस उम्मीद में आज बाज़ार ने अपनी काफ़ी दमदारी दिखाई दी। इसी तरह से दूसरा जो बड़ा कारण है वो अमेरिकी सेंट्रल बैंक फेडरल रिजर्व की तरफ से है। दोस्तों, अमेरिकी सेंट्रल बैंक फेडरल रिजर्व के गवर्नर।
क्रिस्टोफर वालर ने महँगाई में कमी जारी रहने पर आने वाले महीनों में ब्याज दरों में और कटौती की संभावना व्यक्त की गई है। उनके इस बयान आने के बाद से इंटेक्स में जो हमारा बाज़ार है, वहाँ पर काफ़ी हाई वेटेज रखने वाले इनकम वाले हाईएस्ट शेयर्स, जिनमें से आईटी शेयर्स और बैंकिंग के साथ फाइनेंशियल स्टॉक्स जो दम रखते हैं, उनमें आज ज़बरदस्त खरीदारी देखने को मिली। इसके अलावा तीसरा बड़ा कारण एफ की तरफ से दोस्तों, विदेशी पोर्टफोलियो निवेशक लगातार अब पिछले महीने से खरीदार बन चुके हैं। पिछले हफ्ते में तो काफ़ी खरीदारी की थी और अब इस महीने में विदेशी निवेशकों ने 28 नवंबर तक 29 अरब रुपए के शेयर खरीद डाले हैं। आप समझ सकते हैं कि एफ की कितनी दमदार खरीदारी इस समय चल रही है। उसके चलते भी एफ के positive सेंटीमेंट से बाज़ार में आज तेज़ी का रुख बना। दोस्तों, चौथा कारण है ब्लू चिप की तरफ रुझान। दोस्तों, अभी तक ब्लू चिप्स के शेयर्स काफ़ी प्रेशर में चल रहे थे, यानी कि सेलिंग प्रेशर दबाव में थे, मदड़ियों का थोड़ा बोलबाला था, लेकिन अब धीरे धीरे इन्वेस्टर्स लौट रहे हैं, बड़े बड़े एफ आई लौट रहे हैं। तो अब छोटे स्टॉकों को छोड़ करके अब बड़े बड़े धुरंधर शेयरों की तरफ इन्वेस्टर्स दौड़ रहे हैं, यानी कि जो बड़ी कंपनियां हैं उनकी तरफ अब रुझान ज़्यादा है और मुख्य रूप से अब बैंकिंग स्टॉक्स और आईटी स्टॉक्स में अब दमदारी दिखाई जा रही है और उम्मीद है कि आने वाले समय में इन ब्लू चिप्स के शेयर्स और दमदारी दिखा सकते हैं। इनकी आगे जो रिजल्ट्स आने हैं क्यू थ्री के, वो काफ़ी बेहतरीन हो सकते हैं। दोस्तों, पांचवा कारण ग्लोबल market की तरफ से है। तो दोस्तों, आज एशियन शेयर मार्केट्स शुरुआत में काफ़ी दबाव में ज़रूर दिखे हैं, लेकिन कुछ यूरोपियन मार्केट्स कुछ तेज़ी में भी दिखाई दिए हैं। मिक्स्ड एक तरह से रुख कह सकते हैं, लेकिन कुल मिलाकर के ग्लोबल मार्केट्स में अब तेज़ी का माहौल बनता हुआ दिखाई दे रहा है। दोस्तों, छठा कारण है क्रूड ऑयल की तरफ से। दोस्तों, ब्रेंट क्रूड फ्यूचर छिहत्तर सेंट बढ़ करके बयासी दशमलव तेईस बैरल पर आ चुका है और यूएस वेस्ट टेक्सास इंटरमीडिएट यानी जिसको कि डब्ल्यू I T I कहते हैं, वहाँ क्रूड फ्यूचर तिहत्तर सेंट बढ़ कर के ज़ीरो दशमलव तिरानवे परसेंट जिसको कह सकते हैं, वहाँ पर अब बैठा है सतहत्तर दशमलव ग्यारह प्रति बैरल। इस तरह से दोनों ही मार्केट्स में यदि देखा जाए पिछले दो महीने का रिकॉर्ड्स तो लगभग 16 परसेंट की गिरावट देखने को मिली थी। उस गिरावट का फ़ायदा अन्य देशों को हो सकता है क्रूड ऑयल में, इसलिए कम लागत के वजह से आज बाज़ार में काफ़ी अच्छी रिकवरी देखने को मिली। दोस्तों, एक बहुत बड़ा कारण अब इस समय नज़र आ रहा है, वो है बॉन्ड यील्ड की तरफ से। दोस्तों, ट्रेजरी यील्ड जो इस समय चल रहा है वो आज US Federal Reserve Bank official की तरफ से ये हिंट मिलना कि इंटरेस्ट रेट कम हो सकता है, तो ये दोस्तों कई महीनों का आज इसमें लो बन गया। जैसा कि यदि आप टू इयर्स का यील्ड देखेंगे तो ये जुलाई के मध्य में चार दशमलव उनहत्तर परसेंट और ये दस ईयर का यील्ड देखेंगे तो छः बेसिस पॉइंट लोअर सितंबर में चार दशमलव अट्ठाईस परसेंट था। यानी कि कुल मिलाकर के अब जब इंटरेस्ट रेट कटेगा तो बॉन्ड पे जो यील्ड है वो थोड़ी कम हो जाएगी, जिससे अब high जो नेट बात बॉन्ड खरीदने वाले इंस्टीट्यूशंस हैं वो अब share bazaar की तरफ लौट रहे हैं। यहाँ पर अब ज़्यादा थोड़ी उम्मीद है उनको अच्छे रिटर्न्स अपने पैसों पर। तो दोस्तों, अगला आठवां कारण है फॉलिंग डॉलर इंडेक्स की तरफ से। तो दोस्तों, डॉलर इंडेक्स जो कि ग्रीन बैक्स के मूवमेंट वर्ल्ड के सिक्स करेंसीज का है, वो ज़ीरो दशमलव बारह परसेंट बढ़ करके एक सौ दो दशमलव सत्तासी पर है। और इस तरह से यदि देखा जाए तो पिछले महीने में तीन दशमलव सात परसेंट ये कम है, यानी कि इसमें कोई बहुत ज़्यादा बढ़ोतरी नहीं हो पा रही है डॉलर इंडेक्स में। और दोस्तों, ये माना जाता है कि यदि ये डॉलर इंडेक्स 103 के नीचे रहता है तो हमेशा इक्विटी market के लिए बहुत ही अच्छा माना जाता है। दोस्तों, नवा कारण एग्जिट पोल रिजल्ट्स की तरफ से है। दोस्तों, जैसा कि अभी भारत में पाँच राज्यों में चुनाव चल रहे हैं स्टेट्स के, उनमें से पाँच राज्य हैं तेलंगाना, मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़ और मिजोरम। यहाँ पर स्टेट इलेक्शंस चल रहे हैं और इनका एग्जिट पोल 30 नवंबर 2023 को शाम छः बजे दिखाई देगा। और ये उम्मीद की जा रही है कि बीजेपी को यहाँ पर अच्छी बढ़त मिल सकती है, जिसके चलते आज बाज़ार में अच्छी तेज़ी देखने को मिली। दोस्तों, आखिरी दसवां बड़ा कारण है आज इरेडा की आईपीओ लिस्टिंग। दोस्तों, जैसा कि भारत सरकार की मिनी रत्न company Indian renewable energy development agency limited यानी कि इरेडा के निवेशकों को आज share bazaar में बहुत ही मालामाल होते हुए देखा गया। दोस्तों, जैसा कि इरेडा का इशू प्राइस बत्तीस रुपये पर अभी निकला था और आज इसकी लिस्टिंग हुई है और लिस्टिंग दोस्तों काफ़ी आज ज़बरदस्त हुई है। इरेडा का शेयर इशू प्राइस के मुकाबले छप्पन प्रतिशत बढ़ करके यानी कि अधिक प्रीमियम पर आज लिस्ट हुआ। बीएसई और एनएसई दोनों जगह पर इरेडा के शेयर्स आज छाए रहे और ज़बरदस्त आज उछाल देखने को मिली। और इसके आज जो क्लोजिंग दिखाई है दोस्तों, बहुत ही ज़बरदस्त 20 परसेंट की अपर सर्किट के साथ एनएसई पर साठ रुपये पर बंद हुआ है, यानी कि अभी भी इसमें बाइंग पर लोग लगे हुए हैं। तो आप समझ सकते हैं कि इरेडा की आईपीओ लिस्टिंग कितनी शानदार रही और ऐसी अब उम्मीद की जा रही कि जो आने वाले अभी और आईपीओ लिस्ट होने हैं, टाटा टेक्नोलॉजी, गंधार आयल्स वगैरह, उनमें भी अब ज़बरदस्त उछाल आने की उम्मीद है। इसी के चलते आज share bazaar में बहुत ज़बरदस्त बढ़ोतरी देखने को मिली। इतनी शानदार इरेडा की लिस्टिंग, बहुत कम ऐसे आईपीओ हैं जो कि इतनी शानदार आपको लिस्टिंग देखने को मिलेगी। एक लिस्टिंग के दिन ही दोस्तों इन्वेस्टरों का पैसा लगभग डबल के आसपास होता दिखाई दे रहा है। अभी जब 20 परसेंट पर अपर सर्किट लगी है तो आने वाले एक दो दिन में अभी और इसमें तेज़ी आ सकती है। तो इन सब दसों कारणों को देखते हुए आज बाज़ार ने ज़बरदस्त अपना रिएक्शन दिया। और दोस्तों ये पॉइंट्स बहुत ही बेहतरीन है, आपको अभी अगले वीक में, अगले मंथ तक आपको ये सारे पॉइंट्स काफ़ी मदद करेंगे share bazaar से पैसे कमाने के लिए। तो दोस्तों इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए अपनी ट्रेडिंग कराएँ और मेरी तरफ से आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं हैं कि आप share bazaar से अधिक से अधिक इनकम बटोरें। दोस्तों साथ ही ये video, ये जानकारी कैसे लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। साथ ही video को लाइक भी कर दें, share भी कर दें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। धन्यवाद।